इस कथा के माध्यम से ब्रह्म हत्या, गौ हत्या करने वाले का कल्याण हो गया, और तो और इस कथा के माध्यम से प्रेत आत्मा मुक्त होकर भगवान के परम धाम को प्राप्त हो गई। ये मानवः पाप कृतस्तु सर्वदा सदा दुराचार रता विमार्गः क्रोधा अग्नि धगदः कुटील च कामिना सबतः यज्ञेन कलो पुनीतिते। बड़े से बड़ा पापी मानव, अपराधी मानव इस कथा को सुनकर पाप से मुक्त हुआ। अब देवऋषि नारद जी ने संत कुमारों को हाथ जोड़कर कहा कि कोई ऐसी कथा सुनाए जिस कथा को सुनकर ये सिद्ध हो जाए कि बड़े से बड़ा पापी, बड़े से बड़ा दंभी कपटी इस कथा को सुनकर पाप दंभ से मुक्त हो गया, मुक्त हो गया। तो संत कुमारों ने आत्मदेव जी की कथा सुनाई। तुंगभद्रा तटे पूर्वं बुद्भतं तमं महा यत्र वर्णः सब धर्मेण सत्य सत्यकरम तत्परः। धर्म में सदैव रहने वाले आत्मदेव जी महाराज तुंगभद्रा नदी के किनारे गांव में पर निवास करते हैं। उस गांव में सब लोग आत्मदेव को अपना पुरोहित मानते हैं। त्रिकाल संध्या करने वाले आत्मदेव जी महाराज, उनकी धर्मपत्नी का नाम है धुंधली, लेकिन उनके घर में कोई संतान नहीं। संतान की प्राप्ति के लिए अनेकों अनेक आत्मदेव जी महाराज ने यज्ञ किए। यज्ञ करने के उपरांत भी उनको संतान की प्राप्ति नहीं हुई। आप एक दिन दुखी हो गए, घर का त्याग करके वन में चले गए, सरोवर के किनारे बैठ गए। मन में विचार कर रहे हैं कि जिसकी संतान नहीं उसकी गति नहीं होती, उसका संस्कार कौन करेगा? संस्कार होगा तो गति होगी। धिकार है इस शरीर पर। मन में विचार आया कि आत्महत्या कर ले। भगवान की कृपा से एक सन्यासी महात्मा वहां पर पहुंच गए। महात्मा जी ने कहा, हे आत्मदेव ब्राह्मण, आपके मुखमंडल पर चिंतामणि चमक रही है, क्या चिंता है आपको? आप तो बड़े विद्वान ब्राह्मण हैं, गीता का पाठ करने वाले, गायत्री संध्या करने वाले।
तो आत्मदेव जी महाराज ने कहा कि महाराज मैं गीता का पाठ करता हूं, त्रिकाल संध्या करता हूं, लेकिन मुझे शांति नहीं है, मेरे घर में संतान नहीं है। लोगों को तो खूब आशीर्वाद देता हूं मैं, लेकिन मेरा आशीर्वाद मुझे ही फलता नहीं है। और तो और घर में कोई भी फल वाला वृक्ष लगाता हूं तो वो सूख जाता है महाराज, वो हरा नहीं रहता। और घर में जो गौ माता रखी है वो बांझ है। महाराज मैं इतना भाग्यहीन हूं। महाराज ने अंतर ध्यान होकर देखा, कहते सात जन्म तक तेरे भाग्य में कोई संतान नहीं है आत्मदेव। कहते महाराज ऐसी आंख बंद करके कहना तो आसान है, लेकिन करना बहुत कठिन है। सच में यदि आप सिद्ध महात्मा हो तो हाथ से कुछ करके दिखाओ, कोई करामात, कोई चमत्कार दिखाओ, तब मैं बिलीव करूंगा, तब मैं विश्वास करूंगा। अब महात्मा कहने लगे, देख जिसका पुत्र है वो भी दुखी, जिसका पुत्र नहीं है वो भी दुखी, और सुखी भगवान का भक्त है। भगवान के भक्त बनो, भगवान का भजन करो। कहते महाराज समाज के लोग मुझे भगवान का भजन करने दे तो मैं करूं ना। जब भी मैं गली से निकलता हूं तो कहते हैं निसंतान, ये ब्राह्मण जा रहा है, इसके घर में ना कोई बेटा ना कोई बेटी है। ओ यहां तक लोग कहते हैं अब तो इसका मुंह देखना पाप है। महाराज मैं पुरोहित हूं। कई लोग मुझे कहते हैं आपने हमारे घर में अनुष्ठान किया, पुत्र मिला हमें, पुत्र की प्राप्ति। महाराज मैं कैसे सत्य समझूं उस वाणी को? महाराज ज्ञान मुझे बहुत है, आप वेदों का, शास्त्रों का, उपनिषदों का ज्ञान मुझे मत दो, मुझे बहुत ज्ञान है। कोई करामात करो, साधु नाम करामात का है। अब साधु ने देखा कि ये ऐसे मानने वाला नहीं है, साधु बड़े दयालु होते हैं। अब महात्मा जी ने कंधे पर झोला रखा हुआ था, झोले से फल निकाला और उसको दे दिया, जाओ अपनी पत्नी को दे देना। पत्नी को कहना सुबह प्रातःकाल स्नान करके भगवान का द्वादश मंत्र जाप करके इस फल को खा ले, भगवान की कृपा से पुत्र होगा। आत्मदेव जी बहुत प्रसन्न हुए, भागे दौड़े घर को पहुंचे। अपनी पत्नी धुंधली को कहा, है धुंधली, है धुंधली, संतों ने कृपा की है, ये फल दिया, ये फल खाओ, पुत्र होगा। हम समाज को कहने वाले होंगे कि हमारे घर में पुत्र है, हम पुत्र वाले हैं। अब धुंधली ने कहा कोई बात नहीं, मैं इस फल को खाऊंगी, आप जाओ, चिंता मत करो। वह आत्मदेव जी चले गए। अब धुंधली विचार कर रही है, इस फल को मैंने खाया, यदि मैं गर्भवती हो गई तो गर्भवती होने का कितना कष्ट होगा। अब मेरी आदत, मेरा स्वभाव तो ये है कि मैं चार पांच घर में जब तक घूम ना लूं तो मेरा नाश्ता हजम नहीं होता।
और तीखा खाना मुझे बहुत पसंद है, तीखा खाना छूट जाएगा, घरों में घूमना छूट जाएगा, मैं क्या करूं, ये फल खाऊं ना खाऊं, ये सोच ही रही थी कि धुंधली की बहन वहां पर पहुंच गई। कहने लगी क्या चिंता है, काहे चिंता कर रही है? उसने बताया कि मेरे पति को महात्मा ने फल दिया कि ये फल अपनी पत्नी को कहना खाए भगवान का नाम लेकर तो पुत्र होगा, और मैं गर्भवती होना नहीं चाहती, गर्भवती हो गई तो ये ये और मेरा रुक जाएगा, तो क्या करूं अब मैं? तो उसकी बहन ने कहा अरे मुझे पुत्रों की कमी नहीं, तुझे धन की कमी नहीं, मुझे धन की कमी है, तुझे पुत्र की कमी है। मेरे घर में पुत्र बहुत है और मैं भी गर्भवती हूं भगवान की कृपा से, और जब ये पुत्र होगा मैं तुझे ये पुत्र दे दूंगी और तू मुझे उसके बदले में मुंह मांगा धन दे देना। कहते अवश्य जरूर। धुंधली की बहन ने कहा उतनी देर के लिए तू गर्भवती का नाटक करती रहे। समय निकलता गया, टाइम निकलता गया, धुंधली गर्भवती का नाटक करती रही। समय नजदीक आया, धुंधली की बहन में बेटा के घर में बेटा हुआ। उसने अपने पति को वो बेटा पकड़ाया और कहा कि जाओ धुंधली को दे दो। रात को वो पुत्र दिया, धन लिया, घर को वापस आ गया। सुबह हुई तो धुंधली ने आत्मदेव को कहा पुत्र हुआ है, पुत्र हुआ है, पुत्र भगवान की कृपा से। आत्मदेव जी ने ब्राह्मणों को बुलाया, स्वस्ति वाचन करवाया, खूब दान दिया, खूब दान दिया और उसका नाम क्या रखा? धुंधकारी नाम रखा। अब जो वो संतों का फल था, धुंधली ने क्या किया था, वो संतों का फल गौ माता को दे दिया था अपनी बहन के कहने से कि ये संतों का फल है, यदि तुमने नहीं खाना, क्योंकि संतों ने संकल्प करके दिया है कि खाएगी तो पुत्र होगा और तू खाएगी तो पुत्र होगा, तू गर्भवती होना नहीं चाहती, गौ माता को दे दे। यदि संत वो सिद्ध होंगे तो गौ माता को पुत्र की प्राप्ति होगी। वो फल गौ माता को दे दिया था। अब कुछ दिनों के बाद गौ माता के गर्भ से भी पुत्र ने जन्म लिया। अब उसका पूरा शरीर तो आदमी जैसा था, कान जो थे वो गौ माता जैसे। नामकरण किया, उसका नाम रखा गौकर्ण। बोलो गौकर्ण महाराज। अब दोनों का पालन पोषण होने लगा। गुरुकुल में विद्या ग्रहण करने के लिए गए। गौकर्ण तो बड़ी लगन से विद्या ग्रहण करते हैं, लेकिन धुंधकारी जो है वो महाखला है।
गौकर्ण महापंडितः ज्ञानी धुंधकारी महाखला। अब गौकर्ण तो महापंडित है, उनके संतों का प्रसाद है, संतों ने संकल्प करके दिया है, वो संतों जैसा ही होगा ना। त्रिकाल संध्या करते हैं, गायत्री संध्या करते हैं गौकर्ण जी महाराज, वेदों का अध्ययन करते हैं बड़ी संलग्न से। और धुंधकारी क्या है? महाखला। इतना शरारती है, इतना शरारती है कि लोगों का धन लूट लेता है। पिताजी दुखी हो गए। पिताजी कहते क्या करूं, मेरी यश कीर्ति को ये खराब कर रहा। देखो बेटा अच्छा हो तो अपने पिता का नाम ऊंचा करता है, अपनी माता के नाम को ऊंचा करता है। और बेटा अच्छा ना हो, संस्कारी ना हो, तो वो अपने माता पिता के नाम को खराब कर देता है, वो बदनाम कर देता, अपनी कुल को बदनाम कर देता। तभी तो कहा पुत्रवती जुवती जग सोई, रघुकुल भगत जा सुसुत होई। कौन माता पिता कह सकते हैं हम पुत्र वाले हैं जिसका पुत्र एक भगत है, सेवा करने वाला, दान करने वाला, भक्ति करने वाला, satsang सुनने वाला, कथा सुनने वाला, वेदों का अध्ययन करने वाला जिसका पुत्र है, वो माता पिता छाती चौड़ी करके कहते हैं कि हमारा पुत्र भक्त है, हम पुत्र वाले हैं। और जिसका पुत्र शराबी होता है, जुआरी होता है, संतों की निंदा करने वाला, संतों को मजाक करने वाला होता है, उस माता पिता का सिर नीवा हो जाता है। वो कहते हैं हमारी सारी यश कीर्ति को तुमने कलंकित कर दिया, कलंक लगा दिया। आत्मदेव जी बहुत परेशान हुए। गौकर्ण जी ने देख लिया मेरे पिताजी परेशान हैं। गौकर्ण ने कहा पिताजी काहे परेशान होते हो, आप गृहस्थ आश्रम का त्याग करके वानप्रस्थ हो जाओ, जाओ भगवान का भजन करो, मृत्यु का कोई पता नहीं कब मृत्यु आ जाए। कौन किसका माता पिता, कौन किसका पुत्र, ये संसार तो एक कर्म भूमि है, यहां पर हर एक इंसान कर्म भोगने के लिए आया है। कर्म भोग कर हर इंसान चला जाता है, कर्म के अनुसार ही फिर जन्म होता है। गौकर्ण ने बड़ा सुंदर ज्ञान दिया। उस ज्ञान को प्राप्त करके आत्मदेव जी महाराज वानप्रस्थ हो गए। अब पिताजी नहीं है, अब धुंधकारी जी और ज्यादा खुल गए। पिता का छाया नहीं रहा, और ज्यादा खुल गए और ज्यादा पाप करने शुरू कर दिए। अब तो क्या करता है, अपनी माता को भी मारता है। और माता के पास जितना धन है धुंधली के पास, वो सारा धन छीन के ले जाता है। एक दिन माता दुखी हो गई और माता ने कुएं में छलांग लगा दी।
पुत्र से दुखी होकर माता ने कुएं में छलांग लगा दी। जो देवी अपने पति से भेद रखती है, पर्दा रखती है, वो दुखी रहती है। अब देखो, धुंधली ने अपने पति से भेद रखा ना, झूठ बोला ना। जो पत्नी अपने पति से झूठ बोलती है, भेद रखेगी, वो दुखी रहेगी और फिर उसका अंत बुरा होगा। अब धुंधली ने कुएं में छलांग लगा दी, आत्महत्या कर ली। माता पिता दोनों सिर पर नहीं है। अब धुंधकारी ने क्या किया, वो पांच वेश्याओं को अपने घर में रख लिया। अब खूब और स्वतंत्र है पाप करने के लिए, खूब धन लूटते हैं, चोर बन गए, डाकू बन गए। एक दिन उन पांच वेश्याओं ने सोचा कि ये राजा का धन भी लूटता है, कहीं राजा यहां तक पहुंच गया या राजा के सेवक यहां तक पहुंच गए और उन्होंने पकड़ लिया तो हम भी मारे जाएंगे, ये भी मारा जाएगा, धन भी सारा चला जाएगा। तो इससे अच्छा है कि इसको ही मार देते हैं और सारा धन लेकर नौ दो ग्यारह हो जाते हैं, घर से भाग जाते हैं। अब रात्रि का समय, अर्धरात्रि का बारह बजे का समय, हाथ पांव बांध दिए धुंधकारी के पांच वेश्याओं ने। अर्ध जली लकड़ी के साथ खूब पीटा उसको, खूब मारा, इतना मारा इतना मारा कि उसको मार ही दिया और उसी घर में उसको दफना दिया। सारा धन लेकर पांचों वेश्याएं भाग गई, दौड़ गई। और सब गांव के लोग चिंता करने लगे। अब धुंधकारी प्रेत आत्मा बनकर पूरे गांव में घूमने लगा, सबको तंग करने लगा। और प्रेत आत्मा बनकर सबको तंग करने लगा, सब लोग श्राद्ध करने लगे, पिंडदान करने लगे। अब गौकर्ण महाराज जी भी तीर्थ यात्रा के लिए गए हुए थे। जब गया जी पहुंचे तो उनको किसी ने बताया कि ऐसे ऐसे आपकी माता का देहांत हो गया, आपके भाई का देहांत हो गया और उनकी गति नहीं हुई, वो अवगत घूम रहे हैं। तो उन्होंने गया जी में पिंडदान किया, संकल्प किया, तर्पण किया वहां पर। और फिर वहां से जब घर में पहुंचे, गांव में पहुंचे, अपने घर में सोए हुए थे, एक डेढ़ बजे का समय था, तो धुंधकारी जो था प्रेत आत्मा, वो अनेक अनेक रूप बनाकर वो डराने लगा गौकर्ण को। गौकर्ण जी उठे और कहा, तुम कौन हो, बताओ, अपना नाम बताओ, तुम कौन हो, कहां से आए हो, किसने तुम्हें भेजा है। अब वो तो मौन थे, बोला नहीं जा रहा था उनसे। उन्होंने इशारा किया, मेरे से बोला नहीं जा रहा। हाथ में जल लिया, गौकर्ण ने संकल्प किया, जल फेंका और तुरंत बोले, अहम भ्रातः धुंधकारी, मैं आपका भ्राता धुंधकारी, माता पिता को दुखी किया, आपको दुखी किया, उसका परिणाम क्या हुआ कि मैं आज प्रेत आत्मा बनकर घर घर में घूम रहा हूं, डंडे खा रहा हूं, कितना दुखी हूं, खाने को भोजन नहीं, पीने को पानी नहीं। आत्मदेव जी ने कहा मैंने गया जी में पिंडदान किया, तर्पण किया तुम्हारी सदगति के लिए, तुम्हारी सदगति नहीं हुई। कहते आपने पिंडदान किया, आपने जो तर्पण किया, जो पानी मुझे दिया आपने, वो पानी मेरे तक पहुंचा, जो बार बार मेरा कंठ सूखता था और वो अब नहीं सूखता, वो पानी मेरे तक पहुंचा, लेकिन मेरी सदगति नहीं हुई। मेरी सदगति का कोई उपाय, कोई साधन ढूंढो। गौकर्ण ने वचन दिया, कहते भाई जा, जल्दी ही तुम्हारी गति का मैं साधन कोई ना कोई ढूंढूंगा, कोई ना कोई उपाय ढूंढूंगा मैं। अब सुबह के समय गौकर्ण जी महाराज तो सूर्य नारायण को मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं। सुबह उठकर स्नान आदि करके उन्होंने सूर्य नारायण की आराधना की। सूर्य नारायण प्रकट हुए, सूर्य नारायण के आगे अपना भाव रखा उन्होंने कि ऐसे ऐसे हमारा भाई प्रेत आत्मा, उसकी सदगति कैसे हो। तो बताया कि श्रीमद् भागवत महापुराण ज्ञान यज्ञ आप अपने द्वारा करो, अपने मुख से बात, क्योंकि आपसे बड़ा भक्त कोई नहीं, आपसे बड़ा महात्मा कोई नहीं है। गौकर्ण जी महाराज ने और श्रीमद् भागवत महापुराण ज्ञान यज्ञ प्रारंभ किया। सारे गांव के लोग, दूर दराज गांव के लोग, शहर के लोग एकत्रित हुए, आवाहन किया धुंधकारी प्रेत आत्मा का। वो प्रेत आत्मा भी पहुंची, साथ मट्टी का बांस गाड़ दिया और उस प्रेत आत्मा ने कहा सब देहधारी यहाँ पर बैठे, मेरे बैठने का स्थान कौन सा है, मैं कहाँ पर बैठूं? तो गौकर्ण ने इशारा किया, जो सात मट्टी वाला बांस है आप उसके अंदर बैठ जाओ, क्योंकि आप तो हवा रूप हो, वायु रूप। अब वो प्रेत आत्मा उस बांस के अंदर प्रविष्ट होती है। पहले दिन की कथा विश्राम होती है, पहली मट्टी फट जाती है। दूसरे दिन की कथा विश्राम होती है, दूसरी मट्टी फट जाती है। ऐसे सात दिन की कथा जब पूर्ण हुई तो सातों मट्टियां जब फट गई, भगवान का विमान आया और धुंधकारी प्रेत आत्मा जो थी वो विमान में बैठी भगवान के धाम को चली गई। देवता लोग जयकारे लगाने, चौं और जय जयकार होने लगी। जितने भी लोग और बैठे हुए थे उनके मन में शंका उत्पन्न हो गई कि महाराज कथा तो हम भी सुन रहे थे, लेकिन ये धुंधकारी प्रेत आत्मा के लिए ही विमान आया, हमारे लिए विमान क्यों नहीं आया? गौकर्ण जी ने कहा देखो, कथा में जैसा जैसा भाव रखकर कोई कथा सुनता है ना, उसको वैसा ही फल प्राप्त होता है। आपका भाव कुछ और था, आपको वो मिलेगा। धुंधकारी का भाव था भगवान की प्राप्ति, उसको भगवान की प्राप्ति हुई। कहते हम भी भगवान की प्राप्ति चाहते हैं, कहते पुनः हम कथा करते हैं और आप भगवान का ध्यान करते हुए, भगवान की प्राप्ति का भाव रखते हुए कथा को सुनो, आपको भगवान की प्राप्ति अवश्य होगी। गौकर्ण महाराज जी ने पुनः कथा कही, सबने भगवान को पाने की इच्छा रखते हुए कथा सुनी, सबके लिए विमान आया, सब देह समेत भगवान के धाम को चले गए। बोलो भक्त वत्सल भगवान। तो संत कुमार ऋषियों ने देवऋषि नारद जी को आत्मदेव की और धुंधकारी की ये कथा सुनाई और कहा कि भागवत के माध्यम से जो अवगत आत्मा है उसकी भी सदगति हो जाती है। भागवत का इतना प्रभाव है। और फिर देवऋषि नारद जी ने कहा विशेष दिन होते हैं, कोई विशेष महीना होता है भागवत को सुनने का? कहते हाँ, भाद्र श्रावण मास, जैसे ये श्रावण मास चल रहा है, और पुरुषोत्तम मास, मल मास किसको कहते हैं, अधिक मास किसको कहते हैं? अरे पुरुषोत्तम मास में तुम भागवत कथा सुन लो तो मानो करोड़ों यज्ञों का फल तुम्हें प्राप्त हो रहा है तुरंत उसी समय। ये ऐसा मास है, ऐसा महीना है पुरुषोत्तम मास। ये मैं सुनाऊंगा कल आपको कथा के पुरुषोत्तम मास नाम कैसे पड़ा, मल मास से अधिक मास कैसे बनाइए, ये कथा आती रहेगी बीच में। सात दिन कथाएं सुनानी है आपको, तो ब्रह्म ज्ञान के, वेदांत के विषय में, भक्तों की कथा, भगवान की कथा, ये सब कथाएं आपको सात दिन में आपको ज्ञान, विराग, उपासना, भक्ति सब देना है। हमने हम बहुत कुछ लेकर आए हैं, आप लेने वाले बनो बस। संतों से ज्ञान प्राप्त करने का ज्ञान होना चाहिए कि ज्ञान कैसे प्राप्त करना है। अब देवऋषि नारद जी को संत कुमारों ने कहा कि विशेष मास होते हैं, श्रावण मास, कार्तिक मास, भाद्र मास, ऐसे। और फिर कथा के लिए श्रेष्ठ प्रवक्ता भी होता है। किसी सन्यासी के मुखारबिंद से तुम कथा सुन लो तो मानो बाकी कथाओं से सौ गुना ज्यादा फल आपको प्राप्त होगा जो अभी हो रहा है आपको।
अपने गुरु के मुखारबिंद से तुम भागवत कथा सुन लो तो मानो हजार कथाओं का फल। हजार बार कथा सुननी, साप्ताहिक ज्ञान यज्ञ को सुनना और फिर गुरु के मुखारबिंद को से एक बार तुमने कथा सुन ली, तुरंत प्राप्त हो गया। कथा के लिए प्रवक्ता कैसा होना चाहिए ये कल बताऊंगा आपको मैं, समय अधिक हो रहा है, है ना। कथा तो पहले दिन की ही इतनी लंबी होती है, सारी रात भी लगा रहा हूं मैं बोलने के लिए, तब भी खत्म नहीं होगी। सात दिन की कथा है, सातों दिन दिन रात लगा रहा हूं, तब भी भागवत पूर्ण होने वाला नहीं है। ये ऐसा सदग्रंथ साक्षात भगवान श्री कृष्ण रूप है। आप सौभाग्यशाली हो। ये सारा श्रेय जाता है हमारे श्री श्रद्धानंद सेवा समिति उधमपुर की सारी संगत को, जिनके प्रयास से ये कथा हो रही है। एक बार मैंने सुभाष जी को कहा कि कथा करवानी है, आप सलाह करो, फोन किया मैंने, कहते महाराज जी यही तो हम सारे रौंदमेल आश्रम में बैठ के विचार कर रहे थे कि महाराज जी की कथा करवानी है, आपने जान भी लिया, आपको आपको फोन किया किसी ने? मैंने कहा मुझे किसी ने फोन नहीं किया। मेरे मन में पता नहीं क्यों विचार आया कि पुरुषोत्तम मास है तो कोई ऐसा स्थान हो जहां पर बैठकर हम कथा सुने, श्रद्धावान लोग हों, कथा सुनाए हम। तो वो देवकी गंगा मैया की बड़ी बहन है देवकी मैया, है ना, देवकी मैया के चरणों में बैठकर कथा कर रहे हैं हम। और पैलेस भी देखो, गोवर्धन पैलेस, कैसा पैलेस है, गोवर्धन नाम है पैलेस का, और मालिक का नाम नंदलाल ही है ना जी, है ना, नंद जी है ना। देखो नाम भी देखो कैसा, भगवान के पिता का नाम था नंदलाल और इस गोवर्धन पैलेस के मालिक का नाम भी नंदलाल है ना। कैसा संयोग ये और बन रहा है। और देखो जिस दिन कथा का यज्ञ होना, द्वादशी का दिन होना, उस दिन भंडारा जिस दिन होना उस दिन द्वादशी है। मैंने एकादशी द्वादशी देख के कथा का समय नहीं दिया, ऐसे ही डेट बोल दी मैंने, सात से लेकर तेरह तारीख तक कथा होगी, देख लेना आप। बारह को एकादशी है और तेरह को द्वादशी है, जिस दिन हवन यज्ञ होगा यहाँ पर कथा की पूर्ण होती होगी। यहाँ कितने सौभाग्यशाली आप सब लोग हो। तो आओ दो बार भगवान का नाम ले, फिर उसके बाद आरती होगी और फिर प्रसाद लेकर सबने जाना है। और कल तीन बजे ठीक राइट टाइम आपने कथा में पहुंच जाना, हम भी राइट टाइम कथा में पहुंच जाएंगे और फिर राइट टाइम कथा विश्राम होगी। अपने घरों में आप राइट टाइम पहुंच सकते हो।
तो आओ भगवान का नाम ले। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।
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 श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।
ओ कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा राधे
कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा।
ओ कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा राधे
कृष्णा कृष्णा राधे कृष्णा
आन दियो पंडित जी आने दो।
कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा।
बोलो वृंदावन बिहारी लाल की।
जय।